कि नमस्कार साथियों आपका स्वागत आपके योट्यूब चनल ट्रेड वित रहने चले दोस्तों सुरुवत करते हैं आज की आज चौदा मार्च और दिन के बारा बज़ने लाए मार्केट ऑपन है तो यह मैंने हाली फिलाल में न्यूस कवर किया था जो फीचर यानि फीच के चलते आप लोग को काफी चीज़े मैंने बता ही तो फिर मैंने उसके साथ साथ आपको यह बताया था पचास अरपे लेवल के जाएगा फ्यूचर रिटेल तो उधर से अपना प्रॉफिट बुक कर लेजिए आप फासे हुआ निकल जाए तो आई होप जिन जिन लोगों अपने उस वीडियो का देखा तो आपने अपना प्रॉफिट बुक क्या होगा और आज अच्छे कास है प्रॉफिट अन करके निकले भी तो अब फिर से मुवमेंट देखना है फ्यूचर रिटेल इन लिमिटेट के अंदर कैसे रहने वाला मुवमेंट और क्या रहने वाल में चल रही है ठीक है जैसे सर्वाइफ कर रही है तो अभी तो एमाजॉन के साथ इनकी लिस्टिंग बात चल लिए जब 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 एमाजॉन के साथ जो डिल चल रही है उसका अभी कोट में केस चल लागा जब तो वह रिजॉल्व नहीं होता जब तक तो समझे कोई अब चलते हैं इसके अंदर कैसा रहने वाला वह समझते हैं तो सबसे पहले इसका मार्केट का समझते हैं कि फूचे फूचे रिटेल लिम्टेड एनसी बेसी दोनों पर इसका मार्केट कैप है 2413 क्रोल बेगा इस्टोक आर ओसी इसका चल रहा है माइनस में 13.7 परसेंट का बुक वैली इसकी माइनस में 20.6 पैसे की है रिटर्न अफिक्वेटिस का माइनस में 134 परसेंट है यानि काफी जादा किर चुका शेर और फेस वैली इसका दोर पे गया है देखें कंपनी के अंतर सारी चीजे मैंने पहले भी आक्स प्लें की ती अब इसके ज्यादा एक्स चार्ट पर व्यू देखेंगे चार्ट पर कैसे व्यू देखने को मिल रहा है कि यहां से तेजी मिलेगी यह गिरावट मिलेगी वह समझते हैं तो प्लिस वीडियो का पूरा देखिए वीडियो को लाइक करना बिल गुलना भूलिए फूचर रिटेल लिम्टेड तो यह आ ृप भीकिन फूंचर रोपीजन इसने तो मोटा मोटा नो परसंट गिरा बहुत जमने में देखें हें तो वन मंद न्ध के लिए क्या हैं विए च्छाड़ह एिसे ँखान अच्छी का से ग्रावड दिखा चुआ है अब यह आगे कैसे रहने वाला वो मुमिंट समझते तो दिखिए मैंने इसका डेली चार्ट ओपन कर रहा है तो जैसी डेली चार्ट पर क्या इंडिकेशन आ रहा है वो समझते है तो में ली क्या होता है कि सही समय पर आपको शेर केंदर इंट् प्राइज नहीं करेंगे शेर के वारे में पढ़ेंगे नहीं समझेंगे नहीं कैसा मुममन अन सब चीज़ें अपडेट नहीं रहेंगे तो आपको कोई सी भी तरह का प्रॉफिट या अर्निंग नहीं देखने को मिलेगी बजार के अंदर तो यह मैंने डेली चार्ट ओप तो चार्ट ओपन हो जाना दीजिए फिर उसके चार्ट पर ओवरिव्यू करेंगे फिर यहां से कैसे रहने वाला है आउटकम निकलेगा उसके बारे में हम बात करेंगे बट आपको एक चीज़ बता दूँ शेर के अंदर ग्रावर तो डैफनेटी अब होर होगी यह अपन साइन बनना तो आप देख सकते हैं यह पूरा रांडिंग पैटन जब यह बनना डाउन फोल की तरफ तो यह और ग्रावर को इंडिकेट कर रहा हो यहां पर देखिए क्रोस मुविंग जैसे होगी यानि 7 डेस की मूव डाउन जाएगी और 21 डेस के अब जाएगी तो इसमे में जल्दी आपको 40 से नीचे भी ट्रेट करता नजर आएगा बट अब यह सही सर्मीनिस में बाइक करनेगा क्योंकि ग्रावर आपको और देखने हो मिलेगी आप दिसके लगा था चार दिन से शेर गिर रहा है और आपने 7 डेस के 7 डेस के हाइस के यानि 7 डेस के लो के नी मिल रहे हैं अब आपको क्या करना है अगर आपके पास शेर है चोटा मोटा लोस है तो आप होल्ड करिए अधर वाइस इसमें अब ग्रावर्ट के डाउन फॉल देखने हो जल्दी अपने 52 लोवी तोड़े गया नीचे जाने के दमखम इसमें और भी ज़्यादा दिख रह करते हैं तो जब तक हम इसमें किसी भी तरह की बाइंग नहीं करेंगे अब भी हाल फ्लाल के लिए आपको आवाइट करना है अगर आपके बाद चोटा मोटा लोस होता निकल जाए बड़े बड़ा लोस होल्ड करिए बल बट फ्रेस बाइं आपको बिलकुल नहीं करनी है अगर करता है जलती है चालीस तक के लिएवैस में मिलेंगे भी तो एल्दर वेसे की तूट की टूट की तूट की साती साथ अफिर रही को पूरे चार्ट पे तो 35 के लिए वाल पे जाकि एक सपोर्ट है उस सपोर्ट का अगर होल्ड कर जाता तो फिर इसमें तेजी धंकम देखने को मिलेगी बट अभी तो इसमें देखने को घरावट के इंडिकेट नजर आ रहे हैं यहां से और घरावट होगे इसके अंदर मैं आसा करता हूँ कि मेरे द्वारा दीगे जानकर सपोर्ट सेमें देखने प्लिस वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना वोले थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग इस वीडियो झाल के अंदर लावट सेमें देखने करता हूँ करता हूँ करता हूँ झाल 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 झाल